पिछले एक माह में पूरी दुनिया ने फुटबॉल की दीवानगी को महसूस किया। फुटबॉल का रंग हम सभी के सिर चढ़कर बोला। मैं बात कर रहा हूं fifa विश्व कप की, जिसका आयोजन कतर में किया गया। यह विश्व कप आपकी पढ़ाई लिखाई और परीक्षाओं के दृष्टिकोण से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक से दो प्रश्न यहां से बनने हैं। पांच से छह मिनट में हम लोग कोशिश करेंगे कि पूरे तथ्यों को अच्छे से तैयार करें, ताकि पूरा fifa विश्व कप आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से तैयार हो जाए। मैं कुछ इंटरेस्टिंग तथ्यों को भी बताने की आपसे कोशिश करूंगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। एक माह में चौसठ मैचों के माध्यम से यह फुटबॉल विश्व कप संपन्न हुआ। हमने सितारों को देखा, अर्जेंटीना के मेसी को देखा, फ्रांस के एम्बापे को देखा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। fifa का फुल फॉर्म होता है federation international the football association. इसकी स्थापना 1904 में की गई थी। इसका जो मुख्यालय है वो ज्यूरिख में है, स्विट्जरलैंड में है। पहले fifa विश्व कप का आयोजन 1930 में किया गया था और यह आयोजन किया गया था उरुग्वे में, और इस विश्व कप को उरुग्वे ने ही जीता था। अगला जो आयोजन होगा वो 2026 में किया जाएगा, यूएसए, मेक्सिको और कनाडा में यह आयोजन संपन्न होगा। सबसे पहले देखें कि इस पे विश्व कप में कुल 32 टीमों ने भाग लिया। 32 टीमों में अर्जेंटीना विजेता बनकर निकला, उप विजेता फ्रांस था और तीसरा स्थान क्रोएशिया का था। इसके पहले अर्जेंटीना ने दो विश्व कप और जीते हैं। 1978 में भी अर्जेंटीना ने विश्व कप जीता और 1986 में भी जीता, और 86 के बाद इंतजार चल रहा था, जो इंतजार 2022 में समाप्त हुआ और अर्जेंटीना ने तीसरी बार विश्व कप जीता। यहां पर ह्यूगो लॉरिस ये फ्रांस के कप्तान थे और लियोनेल मेसी जो एक जबरदस्त स्टार हैं और स्टार बनकर उभरे भी, वह अर्जेंटीना के कप्तान थे। तीन तीन से बराबरी रही और पेनाल्टी शूटआउट्स में चार दो से अर्जेंटीना ने इस मुकाबले को जीता। यहां पर सबसे ज्यादा चर्चा एम्बापे की हुई है, उनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। कतर की बात कर रहे हैं तो हमें नहीं भूलना चाहिए कि कतर की जो राजधानी है वो दोहा है और कतर की जो मुद्रा है वो कतरी रियाल है। ये भी आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। कतर फुटबॉल विश्व कप का आयोजन करने वाला पहला अरब देश है। इससे पहले किसी अरब देश ने फुटबॉल विश्व कप का आयोजन नहीं किया। आगे बढ़ते हैं। गोल्डन बूट का जो अवार्ड था वो किलियन एम्बापे को मिला। यह फ्रांस के हैं और इन्होंने कहा आठ गोल किए, ठीक है। गोल्डन ग्लव्स का जो अवार्ड था वो एमिलियानो मार्टिनेज को मिला, ये अर्जेंटीना के हैं। और गोल्डन बॉल का अवार्ड लियोनेल मेसी को मिला, ये भी अर्जेंटीना के हैं, इन्होंने सात गोल किए। अब कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको दे रहे हैं। बेस्ट यंग प्लेयर का अवार्ड एंजो फर्नांडीज को मिला, अर्जेंटीना के हैं। fifa फेयर प्ले अवार्ड जिस टीम ने जीता उस टीम का नाम इंग्लैंड है। ये फेयर प्ले अवार्ड इंग्लैंड को मिला। fifa विश्व कप का आयोजन करने वाला कतर पहला अरब देश है, मैं आपको बता ही चुका हूं। fifa का फाइनल मुकाबला लुसैल आइकॉनिक स्टेडियम में खेला गया। स्टेडियम का नाम जरूर याद रखिएगा, लुसैल आइकॉनिक स्टेडियम में मुकाबला किया। उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ ने fifa के ओपनिंग सेरेमनी में भारत का प्रतिनिधित्व किया। तो भारत के प्रतिनिधि के तौर पर उपराष्ट्रपति जी शामिल हुए, श्री जगदीप धनखड़ जी। टैगलाइन थी नाउ is all, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण जो शुभंकर था वो लाइव था। लाइव का मतलब होता है एक विशेष गुण और क्षमता वाला खिलाड़ी, मतलब एक विशेष क्वालिटी और स्किल्ड वाला खिलाड़ी जिसको हम क्या कहते हैं लाइव। यह लाइव शुभंकर था और इसका जो है नाम था लाइव, जिसका अर्थ होता है विशेष क्षमता और गुणों वाला खिलाड़ी। ठीक है, आधिकारिक जो इसकी थीम गीत थी वो लाइट द स्काई, हैया हैया, अरहबो और ड्रीमर्स, यह इसके क्या थे, थीम गीत थे। तो यह फुटबॉल विश्व कप कई मायनों में बहुत महत्वपूर्ण था। हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने इससे पहले बहुत सितारों के नाम सुने, लेकिन यहाँ पर हमने वास्तव में महसूस किया, आप सबने अगर फाइनल देखा हो तो फाइनल में अंतिम जो समय था वो रोमांच से भरपूर था। बहुत सारे ऐसे देश हैं, काफी देश जिसमें फुटबॉल एकदम धर्म की तरह है, वो फुटबॉल को जीते हैं, फुटबॉल को महसूस करते हैं। और जब अर्जेंटीना की टीम जीतकर वहां पर पहुंची तो आपने महसूस किया कि कितना भव्य स्वागत उनका किया गया। तो एक और खेल जो पूरे विश्व के सिर चढ़कर बोला। इस वीडियो में ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां थी fifa के बारे में जिनको आपको याद रखना है। बाकी जो शेष जानकारियां होंगी उनको हम लोग रटलो में निश्चित रूप से कवर करें। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे करंट के शॉर्ट वीडियोस मैं आपके लिए और भी बनाता रहूंगा। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और अगर कोई महत्वपूर्ण फैक्ट छूट गया हो तो उसको भी लिखिएगा, जिससे अगले वीडियो में मैं इसको कवर कर सकूं। Thank you so much, love you all.